एक बार सोया चंक्स इस तरीके से बनाऊगे तो बार बार बनाने का मन करेगा गुड इवनिंग तो अल अफ यू, मैं दीना कंडारी, आज डिनर मैं सोया चिली बना रही हूँ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैंने यहाँ पर एक कटोरी के करीब सोया चंक्स लिया है, जो मैंने आदा घंटे पहले भिगो के रख दिया था और अब यह काफी फूल चुके हैं, और मैं इनको निकाल के निचोड के एक बर्दन में अलग कर देती हूँ इनको सोया बड़ी, सोया चंक्स, न्यूट्रेला, अलग लग नाम भी बोल सकते हैं यहाँ पर मैंने सारे सोया चंक्स को निचोड के इस पैन में रख दिया है इसके बाद इसमें मैं 3-4 चंबच के करीब राइस फ्लार डालने वाली हूँ, यह देखिए मैंने राइस फ्लार आजी यह मिक्सी में ग्राइंड किया था, घर का ही राइस फ्लार है यह और अब मैंने इसमें राइस फ्लार डाल दिया है उसके बाद जिंजर गालिक का पेस्ट और टेस्ट के अकॉर्डिंग नम्मक और थोड़े से मसाले एड़ कर दिये हैं चम्मच से नहीं हाथ से मिक्स करूँगी ताकि चावल के आटे की कोटिंग अच्छे से आ जाए सोया बिन में यहाँ पर सोया चंक्स को मैंने राइस फ्लार के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है इधर मैंने पैन चड़ा दिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2-4 चम्मच ओल थोड़े इसको गरम होने तक वेट करूँगी और उसके बाद इसमें सोया चंक्स फ्राइ करूँगी लो अब ओयल गरम हो चुका है इसमें सारे सोया चंग्स को मैं डाल दूंगी और फ्राई करूंगी यहाँ पर सिर्फ दो तीन मिनाटी फ्राई करना है क्योंकि जादा फ्राई करूंगी तो जल भी सकते हैं यह देखिए कितना अच्छा कलर आ रखाया देखे राईस फ्लार की इसमें अच्छे से कोटिंग आ चुकी है और अब मैं एक प्लेट में इनको निकाल देती हूँ और अब इधर गैस पे चड़ा दिये हैं मैंने कड़ाई उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा ओयल डालूंगी जादा नहीं दो चमज के करी और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा और उसके बाद एक लॉंग और दो काली मिर्च जो मैंने पहले कूट दी थी उसको डाल दिया है और अब इसमें डाल देती हूँ कुछ कटी भी लैसुन ये मैंने पहले कट कर दी थी इसको थोड़ी देर तक भूनेंगे थोड़ा इसमें ब्राउन कालर आना चाहिए और अब यहाँ पर लैसुन पक चुका है मेरा और इसमें डालूंगी में ये प्याज जो मैंने इस तरीकी से काट रखे हैं और उसके बाद मैं इसमें सिम्ला मिर्च एड़ करती हूँ जो मैंने पहले ही कट कर दिया था सिम्ला मिर्च एड़ कर दिये हैं सिम्ला मिर्च और प्याज को अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक दो मिनट के लिए पकाएंगे इनको यहाँ पर मैं टमाटर नहीं डाल रही हूँ टमाटर का बिल्कुल भी यूज नहीं कर रही हूं मैं यहाँ पर मुझे यहाँ पर सिर्फ सबजियों में अब सोया चंग इसमें डालना है उससे पहले मैं कुछ मसाले और動画 डाल देती हूँ मेरे पास सिर्फ टमेटो केचप ही है उससे पहले मैंने यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है और ठोड़े से कुछ मसाले उसके बाद मैं थोड़ा सा इसमें red chili powder डाल दूँगी तो यहाँ पर मैंने ये red chili powder भी डाल दिया है ये देखे थोड़ा सा color इसका अलगी हो जाता है red chili powder डाल कर आप चाहो तो अपने हिसाब से आप chili powder डाल सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर तीखा कम खाते हैं तो मैं यहाँ पर चिली पाउडर बिल्कुल भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि पहले से ही मेरे पास मसालो में थोड़ा सा एड़ कर रखा था मैंने चिली पाउडर तो मैं उसी से घाम जला रही हो क्योंकि बच्चे भी तिखा नहीं खाते हैं और अभी मैंने एक मिनट ढखकन रखकर इनको पकाया है सिम्ला मिर्च और प्याज को यहाँ पर इसी टाइम पर आप सोया सॉस, चिली सॉस और विनेगर भी डाल सकते हैं बिल्कुल उसका टेस्ट ऐसा आता है ना मंचूरियन जैसा मैं यहाँ पर सिर्फ टोमेटो केचप डाल रही हूँ मेरी पास सिर्फ यही अवेलेबल था अगर आप यहाँ पर सारे सॉसेज डाल देते हैं तो आपका बन गया हो सोया चंग्स मंचूरियन अगर आपको पसंद आये तो जरूर ट्राइ किजिएगा और यहाँ पर डाल देते हैं हम सोया चंग्स जो हमने राइस फ्लार की साथ कोटिंग कर रखी थी बस यहाँ पर सारे मसाले भी पक चुके हैं और वेजिटेबल्स भी सारी पक चुकी हैं बस टोमेटो शॉस डालने के बाद थोड़ा सा इसको चलाना है एक मिनट के लिए ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए यहाँ पर मेरी सबजी थोड़ा ड्राइ हो रखी है और इस इमाम दस्ते में मैंने थोड़ा सा यह काली मिर्च और लॉंग कोटी थी तो उसी में पानी डाल के मैंने थोड़ा इसमें पानी डाल दिया है और चलाते रहूँगी तो यह देखिए कितनी बड़ी हा बन के तयार हो गई हमारी सबजी इस सबजी को मैं ग्रेवी वाली भी बना सकती थी लेकिन मुझे यहाँ पर ड्राइ सोया चिली चाहिए था तो इसलिए मैंने ग्रेवी वाली नहीं बनाई और मैंने थोड़ा यहाँ पर कसूरी मेती भी एड़ कर ली है इसका अलगी फ्लेवर आता है और गानिशिंग के लिए थोड़ा धन्या पत्ती एड़ कर दी मैंने तो हमारी सबजी बन कर तयार है और अब इस सबजी को एक कैसरॉल में रख देती हूँ ताकि गरम रहे इस तरीके से यह देखे इतनी लाज जवाब सबजी बन रखी है जितनी देखने में लगती है उससे कही ज़्यादा खाने में टेस्टी तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक एंड शेयर एंड कमेंट्स कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हूँ तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक्यू